सब्सक्राइब करें भटक रहे जिन्दर दिन, है सभी जब अंधे, भटक रहे जिन्दर दिन, हैरानी में बीत जाये दिन, हैरानी में बीत जाये दिन, पल पल उचेंग अंधेरें मैं सब्ला इतर आश्य में इतर आश्य में इतर आश्य में तोठ गए हैं सारे सपने सपने हो सखेना अपने रुज गए सारे सपने सपने हो सकेना अपने चाहो तो आओ हाथ बढ़ाओ चाहो तो आओ हाथ बढ़ाओ आज ऊदळो नहीं सुखाट इसुखाट नहीं सुखाट पिसमिशा नहीं सुखाट कि चाय बगान में मजदूरी करने आते हैं देश के अलग-अलग हिस्सों से अलग-अलग स्तर के लोग निरक्षरता और अज्ञानता के वज़े से उन्हें अक्सर शिकार होना पड़ता है और उसी के विरुद में अपनी आवाज बुलंद करती है लक्ष्मी जैसी लड़किया जिनमें अभी भी एक नए और खुबसूरत जीवन के प्रती विश्वास काहिम है तूबस्द करता है लुब लुब बुब लुब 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 हो अजय कोशाओंगे लुब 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 लाक्ष्मी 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 अरे तुझ यहां बैठी है मैं तुझ रस्मी में ढूंड आया ले पकड़ थैला साला साप के लिए मांस लाया हूं क्या हुआ बैठी रहेगी जा जल्दी जा खाना बना मुझे भूक लगी है भाईया तो चले गए चले गए मैंने तुका का के जना क्या करें बोलो बेटी की तबीयत खराब सुनका ठैते भला इसलिए चले गए उससे मिले पगहर ही चले गए कितनी दिनों के बाद भाई आया थे गाउं से बस थोड़े ही दिन इसलिए तुदास है अरे मेरा भी तो एक गाउं था अब वहां कोई नहीं एक दिन बच्पन में पिहार से यहां चला है जानते हूं गाउं में हमारे बहुत सारी खेत थे बच्पन में मैं गेहुं के खेतों में खेला करती थी यहां तो हमारा कुछ भी नहीं है वहां गेहुं के खेत और यहां हरी चाय के बागा है अरे लड़का कहा गया स्कूल गया है तूसे बिकारी लिखना पड़ना सिका रहे गी उससे क्या पड़ लिकर एक दिन बाबू बनना है वो तो हमारी तरह कूली ही बनेगा कूली बने या जो भी मैं उसे अनपड नहीं नहीं दूंगी तू भी तो सक्षर्टा के अंदर गई क्या हुआ पड़ लिकर वो तो बंदी हो गया बंद होना ही था मदलाल जो चाहता है वही होगा उनसे टक्राने में फाइदा नहीं उस मदलाल को देखना हम ही एक दिन सिधा करेंगे मदलाल से टक्राना नहीं बहुत कतनाक है तुम लोगों की वज़े से वो सर पचड़ा है कितनी बार कहा है उससे रुपया उधार मत लो एक कबरदार मुझे क्या करना है क्या नहीं तुझे से खाने के ज़रूरत नहीं तो औरत है और इसकी तरह रहा है सच बात कहूं तो कड़वी लगती है यह यह भी बोले देती हूं अगर मदलाल ने कुछ कहा न तो मैं भी उसे नहीं छोड़ोंगी हां आज कलता हम वक्य पाचन बेला ही करती बात कहरे यह क्यों तुमको राजा महराजा हो जो तुमें जाने अले बाब जुँ अच्छर लिखना पढ़ना सीख के तो तो एकदम महराजी हो गई है यह मदन बाबू मुझ समाल के बात करना बस बस तो बाब भी हमसे दारू के लिए पैसा लेता था एहसान क्या है भूल गई बैमान एह मदन बाबू फिर से कहती हूं मुझ समाल के बात करना मैंने बाबू का पूरा कर्जा चुका दिया है सूथ समेथ यह क्या हो रहा है हां या वह यह जो जा काम पर जाओ कर्मदल मैंने तुम्हें अपने बागान में अनल से मना किया था ना है अगर आइंदा कभी भी अपने बागान में देखा एक्दम जिल भेच दूगा जो ज़ो यहां से जो तुम्हें तुम्हें नहीं आएंगा अगर कुली नोक्स हमरा मिलना तुम्हें नहीं कर सकते साब बेटा मेरे पास आएगा पाइसा लेने नहीं चाँ उन्हों का तीस्ते वहर कैसे होगा नाच होगा गाना होगा और धुकुर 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 चलेगा प्हाँ मुण०ा का अे कब जड़ कर दो शॉकें का पो ब्राख allezू जोने के लाज वारे कोले से जब दे उस्ते के लाज वाई सुझे आज तो पार आज तो आज सब्सका निला है और हमरा पिशा जना भूल गया अगले हफ्ते देदूंगा अगले हफ्ते देदूंगा हाथ बेटा अगले हफ्ते पैमान किया आज पैसा लेते समय याद है अब पैसा देने के ने भूल गया या कौन बेटा है कौन बेटा है जो हमसे पैसा ने लिया है पॉल पॉल तोन है ए मदर लाल तुमसे मैंने कभी पैसा ने लिया एकदम बकवा मगनलाल उल्ची बात कहकर मुझे मत जड़ाओ बोल मैंने कब पैसे लिए थे जवाब दे जो थोड़ा दिखा पढ़ी सिंगे एकदम मेम सहब बन गई है वो मस्तर नियों भाग गई इसको लवाप बंद हो गया मा मा मैनेजर सापने तुमको बुलाया है क्यों और तुमसे किस ने कहा वा उनोंहीra थे बेजा है बुलाते तो चली चाना हमारे नय माम अच्छे हैं सुना है कोई खौल ना चाहते मैंचे साब के साथ वो टीचर जी भी थी चल्ड आम इसा ज़त्व कहिए यह इनकी क्या समस्याइं आपको नज़र आई हैं मैंने तो यहां पहले भी काम किया है यहां के लोगों की असली समस्या यह है कि इन्हें नशा कराया जाता है इस कारण महाजन से पैसा उधा लेना खतम नहीं होता और हर महीने सूथ देते देते सारी कमाई खतम हो जाती है आपने ठीक ही कहा यह मैंने इस बागीचा का चाज लिया तो मेरी एक इच्छा थी कि इस बागीचे को मैं एक आदर्श बागीचा यहने यहां के सभी लोग एक साथ मिल जुल कर काम करेंगे लेकिन लगता है कि मेरा उस सपना सपना ही रह गया नहीं नहीं आप इतना निराशना हों आप जो यह साक्षरता केंद्र खोल रहे हैं यही तो एक बहुत बढ़ा कदम है बल मुझे पता नहीं कि आप बाहर से आक पर कितने समय तक काम कर पाएंगी मेरी इच्छा है कि यहीं का कोई यहीं रहकर इस काम को आगे बढ़ा है हां इसलिए मैंने लक्ष्मी को यहां बुलाया है कि उसमें एक ऐसा गुण है जो यहने सब को समझाने कि उसमें एक बेज़ोग श्रमता है तीदी मिस्टर सान्याल यहीं है लक्ष्मी नमस्ति साम लगता है कहीं देखा है तुम्हें जी आज सुबह आपने हमारा जगड़ा मिठाया था क्यों दे लक्ष्मी तुझे तुम्हें अच्छी लड़की समझती थी तुने भी जगड़ा शुरू कर दिया नहीं नहीं दीदी वो जो मदनलाल महाजान जानती नहीं आज छेचार कर रहा था मुझसे ओ मदनलाल अभी ये हरकते करता है इसी के बारे में कह रहे थी पगार के दिन फैक्टरी के गेट पे खड़ा हो जाता है और लोगों को दारू पीने के लिए उकसाता है हाँ समझ रहा हूँ मैंने तो स्ट्रिक्टली कह दिया है कि वो मेरे बगान के करीब भी ना आये पर सा शर्ता के अंदर बागार में शिरू कर रहे हैं तुम दोग आओगे ना हाँ साब प्रिया मुरा रहे पड़ते स्वा में न न दू चिछिया लिखाई दू अब अब उसक्राइब कर दो आपका धन्धा किसे चलेगा अब भाई यह बोतल जो एक बार पकड़ता है ना वह फिर से जिंदगी में चोड़ नहीं सकता अमरेथ है अमरेथ बड़े भाई अमरेथ जिंदगी भार दारू नहीं पीए फिर आप कईसे समझ गए कि अमरीथ है अमरीथ आम राम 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 आपने धन्दे का माल खुदी पीलू तो मेरी आमदनी कैसे होगी क्यों रे छोटो तू दारू नहीं पी रहा तुमारी मास्टर नी ने नहीं पीने को कहा है क्या कहते हो सिर्जी वो मास्टर नी तो नजदीक आने की हिम्मत ही नहीं करती काहें तो और अवरत लचमी वहुद चतर-पटर बोलती है कुछ अदमी जुटा के फिर से स्कूल चालू किया है हां तभी तो साला कहूं मेरे ठेके पे इतने कम आदमी क्यों है ओ सबने ABCD काखा पढ़ना चुड़ू कर दिया है क्यों छोटू तू इतना महल काम क्यों ले रहा रहे है क्यों अधिया मुलारे पर्जुवावे मेरे चिछी यारे शेट्री काईसा खतम होगे है थोड़ी माल पिला तुए ले राम, राम छोटु यह धंता है धंताँ नकत छोट धंता नहीं करता तू जानताए हां थुझसे है अच्छा बनती है यह ठीक बात है लेकिन धंता धंता होता है और लिल चत्तता धंते नहीं होता चोटू राम कं ती नहीं कम न COR दृपकान है है हम कह लिए हूय ह n ले, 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 बैसा ले, एर, दू, तीन, ले, ले, तीस रुपिया, ठर, ठर, और इहाँ, इहाँ आपना एक्टराम उठा लगा दे, इहाँ, इहाँ आपना मुठा लगा दे, आ, अर्सन, सब मिलाके हो गया, देड़ हजाल, आ, शूज का पैसा हमको समसे देड़ना, हाँ, दो माल दूआ मैं, मैं अच्छा थी हो, तुम में से जो थोड़ी ज़्यादा पड़ी लिखी हो, वो खुद केंद्र चलाने की जिम्मेदारी ले, और मैं सरकार से जितनी सहाता मिल सकेगी, वो तुम्हारे लिए अवश्य करूंगी, दीदी, हम लोग खुद ही केंद्र चला सकेंगे, लेकिन अभी नहीं, कुछ दिनों के बात, हाँ, हाँ, वो तो सही बात है, तब तक मैं तुम लोगों को, खासकर लक्ष्मी तुम्हें सिखाऊंगे किस तरह केंद्र चलाते हैं, समझ गई न, सिर्फ लिखना पढ़ना जानना ही काफी नहीं है, हमें जानना है हमारे आज़ पर उसकी बाते, किस तरह पीने के पानी को शुद्ध रखा जाए, हमारे शरीर और मन को स्वस्त रखा जाए, बच्चों को, बड़े बुरों को, किस तरह खतरनक बीमारियों से बचाया जाए, इसके अलावा और भी कई बातें तो होती ही है, पर दिदी, ये जो हमारे घर में गरीबी है, ये भी बीमारी नहीं है क्या? हाँ, जरूर है, लेकिन ये एक सामाजिक बीमारी है, और इससे बचने का उपाय तुमें ही निकालना होगा, पहले इस बीमारी का कारण ढूनना होगा, गरीबी के कई कारण होते हैं, हर एक जगा की अलग बजा है, दिदी, हमारे यहां की गरीबी का कारण मैं जानती हूँ, और आप अगर भरुसादे, तो इसका में हम जरूर सफलोंगे, इसमें सफलता पाने के लिए तुमें अपने घरों से ही ये काम शुरू करना होगा, हम सब ऐसे ही करेंगी दिदी, हम लोग अपन सशरीर, स्वस्त मन से, शानती से एक साथ काम करें, आप लोगों की यदि कोई शिकायत हो, तो सीधे मुझे आके बताएं, इसके अलावा, मैं आपको एक और सुचना देता हूँ, कि यहां पर मैंने एक साक्षर्ता केंदर चालू किया है, मैं चाहूंगा, कि आप सभी है, वहां आकर लिखाई पढ़ाई करें, मनीजा साब, हमारे एक शिकायत है, क्या शिकायत है ते तुम्हारी, यही कि हमारे मर्द दारू पिकर हमको पीटते हैं, और फिर सारा पैसा दारू में फूग देते हैं, यह तो भई तुम्हारा निजी मामला है, इस समस्या का हल त तो फिर मेनजग साब, शिफ प्रषाद की देशी दारू की दुकान भी बंद करनी पड़ेगी, हाँ, बंद करनी पड़ेगी रुक, रुक, छोट्टु राम, का बात है रे, तुरू मस्टरनी जी बहुत दिन से दिखाई नहीं दी वो मस्टरनी तो चली गई है, अब स्कूल चला रही है, लक्षमी हाँ, तो रावरत लक्षमी, स्कूल का मस्टरनी हो गई है ऐ, छोटु तेरे उस नहे मैनेजर का इरादा क्या है? देखना, तेरी बीवी उस मैनेजर के सांग कहीं भाग ना जाए मा, बाबा का आ है? आ जाएंगे बाबा ने कहा था मुझे मिला दिखाने ले जाएंगे तू तो बिमार है तू ठीक हो जा मैं तुछे ले जाएंगी नहीं बाबा ले जाएंगे अच्छा चल ले सोज़ा लक्षमी अलक्षमे अलक्षमे क्या हुआ कुछ रुपय दे क्यों तुरे तंखा के रुपय कहां गए अरे वो तो सम्मधनलाल को देने पड़ी तुद देना वाना तुछे शर्म नहीं आती रुपय मांगते घर में बच्चा बीमार है और तुछ दारू पीने अज नहीं गया तो सुद का पैसा वापस नहीं दिया तो बड़ी मुसीवत अज हम सब मिलके सुद का पैसा देंगे अज कोई नहीं जाएगा वहाँ आज हम सब मर्दों को रोक रखेंगे सची हम अगर नहीं गये तो मदनलाल यहां आ जाएगा आने दे उसे पहले देखे क्या करता है वो उसे नाराज करने से वो फिर उधार नहीं देगा हमें ना दे हमें ही ऐसा कुछ करना पड़ेगा ताकि मदनलाल के सामने हमको हाथ ना पहलाना पड़े यह नहीं हो सकता हम गरीब लोग है उधर तो हमें लेना ही पड़ेगा अकसर बीमारिया लगी रहती है जेमें पैसा नहीं है उसके पास तो जाना ही पड़ेगा हम जैसा कहते वैसा कड़े से जरूर छुटकारा मिलेगा ए लक्षमी मुझसे अब एक भी बात निकाला तो एक च्छापण मारूंगा हाथ लगा के तो देख एक बार अरे बैमान का उलाद रुपया लिया है तारू रुपया है अब रुपया भी नहीं देगा ले जाओ अपने स्ूत का पैसा और सूनों अपसे हम वीव्या तुमारा पाइसा वापस करेंगी ठीक हाँ हाँ हम और दिस सब पैसा चुका देंगे क्यों देखे ना हाँ हमें देखे चलो बैठो देखे तुम्हारा सूथ का पैसा कितना हुआ उठो उठो तुमसे उठो और तो फिर सूथ कितना हुआ तूसो रुपिया कि तो सूथ के दो सूथ के दो सूथ और यह रहे असल के तीनल और बहुत अच्छा ही यह चलेगा है तो समझ ले लुट मी हमार असल रुपिया तो कुछ दे नहीं चाहिए। लगा अरे रोको रोको यह क्या मदन बाबू तुमने कहा 1580 और यहां लिखा है 5000 मैंने शूद दिया 200 तुमने लिखा 50 इसका मतलब क्या है हमको लगता है थाता लिखने में थोड़ा दरबड़ी हो गिया है देखें एक बर खता डिखें है तुमने कितने रुपे दिया है बोलो तो यह क्या यहां तो तुमने जितने रुपे दिया है सब हिसाब गडबर का रखा है उधार के रखम भी बढ़ा के लिखिये ने क्या हुआ है बैमान हम लोगो चोरी से ठाग रहा है बत्माश कही के अग्यां पार से चोरी किशार है अप्धार दाला है इना इसले पत्माश शर्चाथ के अब लोगो अरे रुको सब रुको रुको अरे दीदी आ रही है अरे लक्षमी अरे क्या हो रहा है क्या हो रहा है क्या हो रहा है हां दीदी हमने आज अपनी बीमारी का हल दो निकाला यहां क्या हो रहा है मैं तो कुछ समझ ने पा रहा हूं मनीचा साब वो मदन बाबू इतने दिनों से उधार के नाम पर हम लोग ठज रहा था और वो उसने हमारे मर्दों को दारू पीने की लट लगा दे थी साब आज रंगे हाथों पकड़े गए तुम दोने यहां हो तो कि जो कह रही है वो सब सच्छे सब सच्छे सच्छे क्या है अब करिये हैं थे परबात है तो ऊप्षमी अब तुम्हारा सारा पैसा तुम्हें वापस मिल जाएगा लेकिन उसके पहले हिसाब किताब करना होगा कि तुम्हें कितना मिलना है और वो हिसाब करेगी लख्षमी सब लोग ध्यान से सुनो मैं खुद खड़ा होकर तुम्हारा सारा उधार चुकता कर दूंगा पर अपसे तुम लोगों को अपनी भलाई खुद सोचनी होगी और मदल्लाल तुम भागो यहां से सही हिसाब लेकर आना और अपना सारा पैसा मुझसे ले लेना लच्मी आज तुम लोग वास्तव में साक्षर हो गये हो फिर नई सुऩवग, नई सुवग, नई सुवग, नई सुवग है सभी जब अंधेरे में भटक रहे जिंदर दिने है सभी जब अंधेर में भटक रह जिंदर दिमें हैरानी में बीत जाये दिम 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 झाल, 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 झाल.